पुत्री इस्राइल में Sea of Galilee ये जील सबियों से पानी का एहम स्रोत रही है इसे जॉर्डन नदी से पानी मिलता है और आगे जाकर ये डेड सी में मिल जाती है ये इसाईयों के लिए एक तीर्थ है और इस्राइल का ताजे पानी का मुख्य भंडार लेकिन जलवायू परिवर्तन और आती दोहन से इस पर खत्रा मंडरा रहा है इस्राइल में 4-5 साल लगातार सूखा पड़ा और हमने देखा कि Sea of Galilee का जलिस्तर और भी जादा गिरते हुई इतना कम हो गया है अब हम उससे पानी भी नहीं निकाल सकते अब दुनिया में अपनी तरह के एक पहले प्रोजेक्ट से इस्राइल को समस्या सुल्जा लेने की उम्मीद है वो समुद्ध के पानी से नमक निकाल का जील भरेगा यहां जो पानी फिल्टर हो रहा है उसके लिए चार मेंब्रेन हैं जो बड़े टुकड़ों को अलग करते हैं उसके बाद पानी रिवर्स ऑस्मोसिस मेंब्रेन से होकर गुजरता है जोकी दूसरा चरण है और मुख्य प्रक्रिया है इस वाइल करीब दो दशक से पानी का डिसालिनेशन कर रहा है यहां तकरीबन समूचा पीने का पानी समुद्ध से आता है तो भूमद इस आगर से इस प्रक्रिया से गुजरते वे ये पानी इस पाईप और ग्लास में पहुंचता है जैसे जॉर्डन पानी इसराइल और जॉर्डन के बीच 90 के दशक में हुए शांती समझोते का एहम हिस्सा था पांच करोड क्यूबिक मीटर पीने के पानी की आपूर्ती वाली डील की सीमा 2021 में दोगुनी कर दी गई पिछले साल इसराइल उर्जा के बदले जॉर्डन जल समझोते को दोगुना करने पर राजी हुआ इसके कारण गैलिली में पानी भरना ज्यादा एहम हो गया ये सभी पक्षों के लिए अच्छा है कि हम सी ओफ गैलिली में पानी भर सकते हैं उसकी गुणवत्ता सुधार सकते हैं जल स्तर बढ़ा सकते हैं और नौबत आये तो अतिरिक्त डी सैलिनेटेड पानी का समाधान खुद सकते हैं जानकार मानते हैं कि अर्बों डॉलर का ये प्रोजेक्ट गैलिली को सस्टेनेबल पानी का सुरूप बना सकता है